Hi friends, hello, welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग? <clears throat> दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल तो एज़ ऑलवेज़ बहुत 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 शुक्रिया आपके सारे लव एंड सपोर्ट का। एंड आप लोगों ने चैनल को इतना ज़्यादा सपोर्ट किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत thank you. मुझे इस मुकाम पे पहुंचाया जहाँ पे मुझे लगता है कि हाँ, मेरा वर्क जो है वो वर्थ it है। आपके क्वेश्चन से मुझे ये फील होता है कि शायद आपको मेरी चीज़ों से या मेरी बातों से काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी मिलती है। I am so thankful for that, for believing me. Okay, thank you so much मुझ पे यकीन करने के लिए दोस्तों, मुझ पे यकीन दिखाने के लिए। जब आप मुझसे कोई क्वेश्चन पूछते हो तो मुझे लगता है कि मुझे उसका रिप्लाई आपको करना चाहिए, क्योंकि आपका जो क्वेश्चन है वो ऐसे ही नहीं है, कहीं ना कहीं आप हो किसी सिचुएशन में तब आप पूछ रहे हो, ठीक है, आपके क्वेरीज ऐसे ही नहीं आ रहे हैं। तो आज मैं ये बात आपको इसलिए कह रही हूँ क्योंकि <clears throat> मुझे किसी ने ये बात पूछी और मुझे ये बात बहुत टच की, तो मुझे लगा कि लेट्स डिस्कस. वो मेरे पास पर्सनली आई थी एंड she told me कि uh, उनके सारे सिचुएशंस उन्होंने बताया that she is in a toxic scenario, जहाँ पे हर कोई ही टॉक्सिक है, ठीक है, हर कोई, हर एक फैमिली मेम्बर वहाँ पे टॉक्सिक है उनके लिए, हर रिलेशन उनके लिए टॉक्सिक है। And in her day to day life उनको उस चीज़ से डील करना पड़ रहा है, यानी कि डेली का एक बैटल बना हुआ है उनके लिए। And then she suddenly ask कि इफ़ uh, क्या इन लोगों को इतना सताने के लिए कर्मा मिलता है। तो लेट्स टॉक अबाउट, थोड़ा सा पहले तो कर्मा के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। जब आपको <clears throat> एक बात आज याद रख लीजिए मेरी, आ, मैं भी कर्मा में बहुत बिलीव करती हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं नॉन बिलीवर हूँ। आई मतलब मैं पूरी तरह से कर्मा में बिलीव करती हूँ, लेकिन किसी को कर्मा मिलेगा उसके लिए वेट करना, it's just of just a waste of your time and energy. ये आपके टाइम और आपके एनर्जी का बस वेस्टेज है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप, मैं थोड़ा सा आपको इन चीज़ को क्लियर क्लैरिफाई करना चाहती हूँ। अगर आपकी लाइफ में कोई टॉक्सिक रिलेशन है, टॉक्सिक पर्सन है, ठीक है, डजेंट मैटर वो किसी भी रूप में हो सकता है आपकी लाइफ में, बट अगर आपकी लाइफ में कोई है ऐसा टॉक्सिक लोग जो कि आपसे आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फैलाते हैं, बहुत ज़्यादा आपको <clears throat> ड्रेन करते हैं, तो देखिए एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो चीज़ हेल्प करेगी ना, वो पहले तो आप ये समझ लीजिए मेरी बात कि थप्पड़ के लिए थप्पड़ तुम्हें भी मिलेगा, ठीक है, तुमने मुझे थप्पड़ मारा तुम्हें भी मिलेगा, ये तो छोड़ ही दीजिए। ये तो कर्मा का बहुत बहुत एक इमैच्योर पर्सपेक्टिव है, ठीक है, एक इमैच्योर उसका जो है हम हमारा इंटरप्रिटेशन है, ठीक है। जब हम कर्मा की बात करते हैं, ओह तुमने मुझे थप्पड़ मारा तुम्हें भी थप्पड़ मिलेगा, ठीक है। अब आ जाते हैं बात पर कि बिल्कुल मैं कर्मा में बिलीव करती हूँ, कर्मा पे ऑफ भी होता है, ठीक है, बट the thing is कि अगर आपकी लाइफ में कोई टॉक्सिक रिलेशन है, टॉक्सिक पीपल है, आपको डे टू डे लाइफ में टॉक्सिक लोगों के साथ डील करना पड़ रहा है, तो आपको ये एक्सेप्टेंस में आना ही होगा, आज नहीं तो कल, कि सर्टेनली कहीं ना कहीं किसी पास्ट लाइफ में आपने कहीं ना कहीं तो इस पर्सन के साथ कुछ ना कुछ ऐसा किया था जो कि आज ये पर्सन आपके साथ कर रहा है। क्योंकि मैं पास्ट लाइफ कर्मा में भी बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ और पास्ट लाइफ कर्मा का कंसेप्ट जो है वो यही है कि अगर हम ये एक्सेप्टेंस में आ जाते हैं, ठीक है, तो कर्मा रिलीज़ का सबसे पहला जो कंसेप्ट है वो यही है। रादर कि आप उनको बैठ के वेट करें कि ओके तुमने मेरे साथ ये किया, चलो मैं मान लीजिए कि आपने उस पर्सन को रिलीज़ भी कर दिया अपनी लाइफ से, जैसे तैसे करके आपने उनसे जो है जय श्री राम कर लिया है, ठीक है, आप दूर हट गए हैं और जो है अब आप कहीं ना कहीं एक आपके अंदर वो छोटा सा कांटा है कि मेरे साथ ये हुआ तो तुम्हारे साथ भी होगा, कब होगा। तो ये ऐसा है ही नहीं कि कोई इंस्टेंट कर्मा प्लेट में रख के सर्व किया जाता है। You never know the ways of universe, आप यूनिवर्स के तरीके नहीं जानते हो, पहली बात तो। सेकंड थिंग, अगर आपके साथ कुछ हुआ है तो आप ये एक्सेप्टेंस में आ जाइए कि आपने कुछ किया था। हम ये एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हमारे साथ गलत हुआ, लेकिन ये एक्सेप्ट करना एक बहुत शक्तिशाली सोल की पहचान होती है कि ये मेरे साथ इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने ही कुछ किया था, ठीक है। ये एक बहुत अपने आप में करेज का काम होता है, ठीक है, ये एक्सेप्टेंस में आना। जब आप ये एक्सेप्टेंस में आते हैं, जब आप कर्मा रिलीज़ के बारे में क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं, कार्मिक रिलीज़ के बारे में, तो उसका मेन सूत्र ही ये है कि 50% काम तो आपका तब हो जाता है जब आप एक्सेप्टेंस में आ जाते हो। ये एक्सेप्टेंस में आ जाते हो कि ये मेरा ही दिया मुझे मिल रहा है, मैंने ही कहीं बबूल उगाया था तो मुझे आम कहाँ से मिलेंगे? मिलेगा तो बबूल ही ना, कांटे ही मिलेंगे ना। जब मैं पीछे कहीं बबूल उगा के आई हूँ तो फिर मुझे आम मैं कैसे एक्सपेक्ट कर रही हूँ, ठीक है, कैसे एक्सपेक्ट कर सकती हूँ।
ये तो हो गया आपकी साइड का, ठीक है। अब वो पर्सन के साइड का कि वो आपके साथ गलत करके कारमा बना रहे हैं और फिर उनको मिलेगा यूनिवर्स की तरफ से, यही हमारा कंसेप्ट है ना कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो उसके लिए वो उसकी स्टोरी है, ठीक है, वो पर्सन की स्टोरी है। उसको क्या कर्मा मिलेगा, कैसे मिलेगा, किस रूप में मिलेगा, यूनिवर्स किस तरीके से देंगे, उसको कैसे रियलाइजेशन होगा, वो कितना पछताएगा, रोएगा, गिड़गिड़ाएगा, ऐसा सिर्फ फिल्मों में, नाटकों में होता है, ठीक है। ऐसा नहीं होता है कि आपको हाथों हाथ देखने को मिल जाएगा कि ओके तुमने मेरे साथ ये किया, तुमने मेरे साथ धोखा किया, देखो तुम्हें भी धोखा मिल गया, दो महीने के अंदर अंदर तुम्हें भी धोखा देके वो बंदा चला गया जिसके लिए तुमने मुझे छोड़ा था, ठीक है। तो ऐसा instant karma rare to rarest cases में ऐसा भी होता है, ठीक है, लेकिन हमेशा ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो अगर आप ऐसे किसी वेटिंग में हो जहाँ पे आप वेट कर रहे हो कि ओके मैं देखती हूँ तुम्हारे साथ भी होगा, लेकिन आपको ये देखना ही बंद करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो टिप देती हूँ वो ये है कि अगर आप टॉक्सिक लोगों से घिरे पड़े हैं तो एक तो आप उनको कुछ भी रियलाइज़ कराने की कोशिश करना बंद कर दीजिए। उसको कर्मा का कंसेप्ट, बहुत बार बहुत से लोग होते हैं जो उनको कर्मा का कंसेप्ट समझा रहे होते हैं, सामने वाले की सोल ग्रोथ जब तक उतनी नहीं हुई है उनको आपका ये पॉइंट समझ नहीं आने वाला। आप एडी चोटी का जोर लगा लीजिए, उनको वो रियलाइजेशन आप नहीं करवा सकते हो। और बेसिकली देखा जाए तो ये आपका काम है भी नहीं, लोगों को पकड़ पकड़ के उनको रियलाइज़ करवाना कि हाँ भी तुम गलत कर रहे हो, तुम यहाँ पे गलत कर रहे हो, देखो तुम सुधार लो, नहीं तो तुम्हारे साथ बहुत बुरा हो जाएगा, ये आपका काम नहीं है। ये उनकी एंजल्स, ये उनके यूनिवर्स, यूनिवर्स तो सबके है ना, ये उन, उनके, उनकी एंजल्स और उनकी डिवाइन जो उनको कैसे हैंडल करना है ये वो खुद देखेंगे, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो this thing कि आप रियलाइजेशन करवाना बंद करिए, उनको बताना बंद करिए, ठीक है। पास्ट में ये गलतियाँ मुझसे भी हुई हैं, लेकिन ठीक है, हम सीखते सीखते ही चीज़ें सीखते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये, and then comes the second thing. Second thing जो मैं आपको बता रही हूँ उसको ध्यान से सुनिए, ठीक है। आप ना कोई सेवियर नहीं हो, ठीक है। ये जो आप टैग लग जाता है जब आपके ऊपर स्पिरिचुअली अवेकन्ड पर्सन का, उसके बाद आप अपने आप को जिम्मेदार समझने लगते हो कि सबको सबकी मुसीबतों से आप निकाल दे दोगे, है ना। तो आप कोई सेवियर नहीं हो, ठीक है। आपकी लाइफ में टॉक्सिसिटी है, कोई नार्सिसिस्ट है, कोई टॉक्सिक पीपल हैं, कोई टॉक्सिक कार्मिक रिलेशंस है आपकी लाइफ में। देखो सच्चाई यही है कि आप खुद को बचा लो, उतना काफ़ी है।
आपको रियलाइज़ हो पाया और आप खुद को बचा पाए, बस that's it, उतना काफ़ी है। जब आपको पता चल गया कि जिससे आप डील कर रहे हैं वो किस टाइप का इंसान है, वो कितना मैनिपुलेटिव है, वो एक मैनिपुलेटिव नार्सिसिस्ट है, हाथ जोड़ के निकल लीजिए, उससे टकराइए नहीं। मैं ये नहीं कहती हूँ आप हार जाओगे इसलिए डर के डर डर की वजह से टकराइए नहीं। आप ये सोच के देखिए, एक फालतू की जगह पे आप अपना कितना टाइम एंड एनर्जी वेस्ट कर देने वाले हो, ठीक है। ये टाइम और एनर्जी आपकी उन लोगों को मिलनी चाहिए जो वर्थ, मतलब जो वर्दी पीपल हैं, ठीक है, जिनको सच में कुछ जानकारी चाहिए, जिनको सच में कुछ जानना है। आज अगर ये चैनल पे समझाने बैठने की बजाय आप लो, आप लोगों को जिनको सच में ज़रूरत है इस नॉलेज की, अगर मैं भी अपने कार्मिकों से ही जा जा के भिड़ती रहती कि भैया तुम रियलाइज़ करो तुमने बड़ा गलत कर रहे हो तुम, और तुम्हारे साथ ये हो जाएगा वो हो जाएगा, अगर मैंने उनको हाथ ना जोड़े होते तो आज मैं यहाँ बैठ के आपको अपने एक्सपीरियंसेस के थ्रू गाइड नहीं कर रही होती। तो अगर if the only thing that works for you in this type of relationships is the हाथ जोड़िए और निकल लीजिए। ठीक है, मुझे रियलाइजेशन है, मन ही मन बोलना है, उन्हें नहीं बोलना है। ठीक है, मुझे रियलाइजेशन है कि हमारा कुछ इसी तरह का कर्मा था, मैं आपसे सोल लेवल पे हाथ जोड़ के माफ़ी मांगती हूँ और मैं इस कर्मा को यहीं पे सेटल डाउन करती हूँ, रिलीज़ करती हूँ। आपके साथ कुछ भी लेन देन अब मेरा, मैं यूनिवर्स से प्रे करती हूँ ना रहे, ठीक है, नहीं है अब से, अब आज इस वक्त के बाद हमारा कुछ भी लेन देन बाकी नहीं है। जो कुछ भी बच गया है उसके लिए मैं आपसे आत्मा की गहराई से क्षमा चाहती हूँ। ये ये टाइप का आपके अपने लैंग्वेज में आप जैसे बोलना चाहें इस चीज़ को, और निकल लीजिए जस्ट, ठीक है। वहाँ बहस करना wastage of time and energy, वहाँ पे चीज़ों को सुधारने की कोशिश करना wastage of time and energy. और ये मत सोचिए कि उस पर्सन का कोई लॉस होगा, क्योंकि वो आपके जैसे लोग बिखरे पड़े हैं, वो नए ढूंढ लेंगे, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो नए ढूंढ लेते हैं, ठीक है। तो उनके लिए बैड फील करने का भी आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि आप सोच रहे हैं कि ये तो ओनली मुझी पे डिपेंडेंट था, अब इसका क्या बनेगा। आप अगर मन ही मन ये सोच रहे हो ना कि ओ बच्चू अब तुम्हारा क्या होगा, ठीक है चलो, समटाइम्स आप अंदर से मज़े ले रहे होते हो, ओके मैं निकल रही हूँ, मैं छोड़ रही हूँ, अब देखती हूँ मैं। तो सच्चाई को एक्सेप्ट करिए। जो आप आज तक उनके हाथों बुद्धू बन रहे थे, ऐसे बुद्धू बनने वाले फैले पड़े बल्क में हैं, और वो किसी को भी चूज़ कर लेंगे अपनी सेवा करने के लिए। यहाँ सिर्फ और सिर्फ आपका फ़ायदा एक ही चीज़ में है कि आप खुद को बचा लीजिए, आप खुद को निकाल लीजिए बस। एंड अपनी टाइम एंड अपनी एनर्जी, जो भी आपकी एनर्जी है उसको राइट वे में चैनल करना स्टार्ट कर दीजिए, उसको राइट तरीके से राइट दिशा दे दीजिए, ठीक है, आपकी एनर्जी को।
क्योंकि ये आपकी एनर्जी पे ही फीड करते हैं, ठीक है। जब इनको आपकी एनर्जी मिलना बंद हो जाएगी, ये इंस्टेंटली कोई और ढूंढ लेते हैं। कभी मत सोचिए कि लॉस में रहते हैं, पेनफुल हो जाती है इनकी लाइफ, मिजरेबल हो जाती है इनकी लाइफ, ओह अब आप निकल गए, अब इनका क्या होगा, ठीक है। नहीं, ऐसा नहीं होता। आप देखेंगे ये आपको वैसे ही खुश, वैसे ही हैप्पी गो लकी अपना एक्ट करते हुए, अपना एक्टिंग को जारी रखते हुए, अपनी पिक्चर चलाते हुए, नए लोगों के साथ आपको मिल रहे हैं, नए दोस्त हैं इनके, इनके पास लोगों की भरमार होती है, भरमार, ठीक है। तो थर्ड थिंग is कि उनका कोई लॉस, कोई पेन, इसका वेट करने की आपको ज़रूरत है ही नहीं। ये है आपका, this is none of your business. अगर वो आपको दिख भी रहा है क्लियर कट कि वो बहुत बुरे उनके कर्मा है, तो वो यूनिवर्स जाने और वो जाने, ये उनका आपस का लेना देना है, इससे आपका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। अब कुछ बार बार मैंने बताया, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें जहाँ से आप रियलाइज़ कर सकते हो कि एक रिलेशनशिप ऐसा है जिसके अंदर आप जो है, शायद आपको अभी तक पता नहीं चल रहा है, आप अननोइंगली उस रिलेशनशिप में करते जा रहे हो, ठीक है। तो कुछ साइन एंड सिम्टम्स होते हैं जो आपके अगर मैच करते हैं तो it clearly shows that आप किसी गलत जगह पे गलत पर्सन के साथ हो, ठीक है, और आपको यहाँ नहीं होना चाहिए। और जब आपको ये पॉइंट्स मिल जाएं, ठीक है, उस पर्सनैलिटी के अंदर, उस रिलेशनशिप के अंदर ये रेड फ्लैग्स आपके मैच हो रहे हैं, तो मेरी तो यही सलाह है, इंस्टेंटली किसी भी शर्त में, किसी भी शर्त पे फिर उस इंसान के साथ उस रिलेशन में नहीं टिकना है, ठीक है। चाहे आपके कितने भी कोई बेनिफिट्स जुड़े हुए हों, बिलीव मी, जब आप करेज दिखाते हैं तो यूनिवर्स आपका पूरी तरह से साथ देते हैं। कोई भी बातें मैं हवा में नहीं बोलती हूँ, अपने एक्सपीरियंस से बोलती हूँ, अपनी लाइफ के एक्सपीरियंस से, कि जब आप करेज दिखा देते हो ना, आप यूनिवर्स को अपनी क्लियर चॉइस बता देते हो कि ये चाहिए और ये नहीं चलेगा, ठीक है, ये चलेगा और ये नहीं चलेगा। आप अपने बाउंड्री सेट करते हो, यूनिवर्स आपसे बहुत प्यार करते हैं। आप अपने ऊपर सोच के देखिए कि आपका बच्चा बहादुर होगा तो आपको खुशी मिलेगी या डरपोक होगा तो आपको खुशी मिलेगी। डेफिनेटली आपका बच्चा बहादुर होगा, करेजियस होगा, फाइट बैक करने वाला होगा तो आपको ज़्यादा खुशी मिलेगी, बजाय एक कायर, एक डरपोक बच्चा देखने के। तो यूनिवर्स भी हमारी पेरेंट्स हैं, ठीक है, उनको बहुत खुशी मिलती है when we show our choices, हम अपना करेज उनको बताते हैं, अपना चॉइसेस उनको बताते हैं, तो यूनिवर्स हमसे बहुत खुश होते हैं और हमको हर तरह से हेल्प करते हैं। तो ये घबराना, ये डर छोड़ दीजिए कि आपका क्या बनेगा।
मनी के लिए या जॉब के लिए या को अदर को डिपेंडेंसीज आपकी हो सकती हैं उन लोगों के साथ। लेकिन ये चॉइसेस आपकी होती हैं कि आप उन को डिपेंडेंसीज को चुनते हो या अपनी फ्रीडम को चुनते हो, क्योंकि यूनिवर्स आपको वही देती हैं जो आप चाहते हैं, ठीक है। जो आपकी अल्टीमेट चॉइस होती है वो आपको ज़रूर मिलती है। तो यहाँ पे थोड़े से डील करने के ऊपर मैं आपको पॉइंट्स देना चाहती हूँ, ठीक है, टिप्स देना चाहती हूँ कि अगर आपकी लाइफ में कोई रिलेशनशिप्स ऐसे हैं तो आप उनको किस तरीके से डील कर सकते हो प्रॉपर वे में, सो that आपका कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट ना ले सके और आपकी टाइम एनर्जी जो है वो राइट वे में राइट डायरेक्शन में लग सके, ठीक है। देखिए, सबसे बड़ा जो रेड फ्लैग होता है एक टॉक्सिक इंसान का या एक टॉक्सिक रिलेशन का या फिर नार्सिसिस्ट का, वो ये होता है कि ये पर्सन एक्सट्रीम लेवल पे डोमिनेटिंग होते हैं, ठीक है। इनके साथ जो गाड़ी चल रही होती है रिश्ते की, वो इस टाइप की होती है कि वो एक ही पहिए पे चल रही होती है, ठीक है। तो यहाँ पे होता ये है कि एक पर्सन डोमिनेटिंग होता है, सारे डिसीजंस ले रहा होता है, एक तरह से हम कह सकते हैं कि रूल कर रहा होता है वो रिलेशनशिप में, ठीक है। यहाँ इक्वालिटी जैसा कुछ भी नहीं होगा। अगर आपका रिलेशनशिप एक टॉक्सिक रिलेशनशिप है, वहाँ इक्वालिटी जैसा कुछ भी नहीं होगा। अगर आपका पर्सन डोमिनेटिंग है, आप देखते हो कि अधिकतर फैसले वही लेता है और आपको चुपचाप वो फैसले मानने पड़ते हैं, ठीक है, तो आप समझ जाइए कि आप एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में हो, जहाँ आपको ये फ्रीडम नहीं होती है कि आप अपनी राय रखें। अगर उन्होंने कोई डिसीज़न लिया तो आपकी राय भी नहीं सुनी जाएगी। आपकी कोई, अगर आपने आ, आ, कोई राय रख दी, अपना कुछ कुछ किंतु परंतु रख दिया, बिलीव मी, इन लोगों को बहुत बहुत गुस्सा आ जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये अंदर से ना अपने आप को बहुत ज़्यादा सुपीरियर समझते हैं। और दूसरी इनकी पहचान होती है कि ये अपने आप को हर फील्ड का मास्टर समझते हैं, ठीक है। इन पे आ, मतलब घर में अगर किसी का सर दर्द हो रहा है ना, तो ये मतलब आपने नॉर्मली ऐसा भी बोल दिया कि आज पता नहीं क्या बात है, बड़ा सर दर्द हो रहा है, ठीक है, मुझे बॉडी पेन हो रहा है, बॉडी एक हो रहा है, मतलब ये सेल्फ प्रोक्लेम्ड डॉक्टर है, ये आपका डायग्नोज कर देंगे, ठीक है। सर दर्द हो रहा है इस वजह से हो रहा है, ये डॉक्टर फिर भी एक बार टाइम लगाएगा, वो रिपोर्ट्स आने का वेट करेगा, ये उसी वक्त ही डायग्नोज कर देंगे। और ये मेरी लाइफ में मैंने हज़ार बार एक्सपीरियंस किया है।
ठीक है, ये आपको डायग्नोज कर देंगे। ये आ, कुछ भी कुछ भी उल्टा उनके मुंह में पहली बात जो आएगी ये बोल देंगे आपके सर दर्द का रीज़न, लेकिन ये आपको बता देंगे, ठीक है। आपका बॉडी एक है, कुछ भी कुछ भी आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम है, ये हर चीज़ के मास्टर समझते हैं अपने आप को, ये हर चीज़ में जीनियस हैं, हर फील्ड में ये जीनियस हैं, ठीक है। ये सबसे बड़ी पहचान होती है एक डोमिनेटिंग नार्सिसिस्ट पर्सनैलिटी की, ठीक है। ये क्योंकि इनको सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होता है, इनको ये होता है कि ये हर एक से सुपीरियर है, इनको सब कुछ पता है, ठीक है। तो इनको ऐसा होता है कि बाकी जो लोग हैं ना, बाकी सब वो मतलब अधिकतर क्योंकि ये मेल पर्सनालिटीज़ ही होती हैं, तो इनको लगता है कि अगर ये अर्न कर रहे हैं बाकी लोगों के लिए और बाकी लोग इन पे डिपेंडेंट हैं, तो उनके अंदर कुछ दिमाग विमाग नहीं है, वो बस इनके ऊपर डिपेंडेंट है, वो प्रजा है इनकी और ये राजा है, और इनको गॉड गिफ्टेड ये किंगडम मिला हुआ है कि ये सबको रूल करेंगे, ठीक है। किसी की नहीं सुनी जाएगी, बच्चों को किस स्कूल में डालना है इनका डिसीजन होगा, वन साइडेड डिसीजन होते हैं इनके, पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना है इनका डिसीजन होगा, मकान प्लॉट लेना है तो इनका डिसीजन होगा, ठीक है। आपका, आप अपने मायके अपने घर पे जा सकते हो नहीं जा सकते हो, किस जाओगे तो किस रिलेटिव से बात करोगे किससे नहीं करना, वो भी इनका डिसीजन होता है। एक्सट्रीम सिचुएशंस में ये ये भी करते हैं, ठीक है। तो आपके लिए सलाह यही होती है ऐसे मामले में कि कभी भी इनको चेंज करने की कोशिश मत करिए, क्योंकि चेंज हो नहीं पाते, ठीक है, क्योंकि इनको ज़रूरत महसूस ही नहीं होती, भैया तो हर क्षेत्र के जीनियस है, इन्हें क्या ज़रूरत है चेंज होने की, ठीक है। If समन, अगर किसी को चेंज होना चाहिए तो वो तो आप हो, ठीक है, बेअकले तो आप हो, अकल तो आप में नहीं है। इन इनफैक्ट इनको देख के, इनके एग्जाम्पल से आपको कुछ सीखना चाहिए, और सीखना वीखना जैसा भी ये कुछ नहीं चाहते कि आप कुछ सीखें। इनको आपको आंख मूंद के इन पे बिलीव करना चाहिए, इनके हर डिसीजन को हाँ जी हाँ जी करना होगा। अगर आप शांति बनाए रखना चाहते हो घर में, रिलेशनशिप में, बच्चों के सामने, ठीक है, तो इनको आप नहीं समझा सकते, आप इनको चेंज नहीं कर सकते। इनको पता नहीं, बहुत rare of the rarest case होंगे जहाँ पे शायद भगवान ही इनको रियलाइजेशन दिला सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज इंसान थ्री डी लेवल पे, इंसानों के स्तर पे तो कोई इनको रियलाइजेशन नहीं करवा सकता, ठीक है। तो इनकी सेकंड जो खासियत होती है वो इनकी ये होती है कि ये जो लोग भी इनके साथ रिश्ते में होते हैं, ठीक है, अब ये कोई भी हो सकते हैं, इनके बच्चे हो सकते हैं, इनकी वाइफ हो सकती है, हस्बैंड हो सकता है, मतलब आ, कुछ भी, कोई एक्स वाई जेड कोई भी ले लीजिए रिलेशनशिप, ठीक है। तो ये ना जो अदर पार्टी होती है उसको एक कांस्टेंट स्ट्रेस में रखते हैं, ठीक है, उसको बहुत स्ट्रेस करते हैं। ये उनको उनकी ड्यूटीज़ बताते रहेंगे हर टाइम, ठीक है, ये उनको उनके फ़र्ज समझाते रहेंगे हर टाइम, ओके, और उन पे नई ड्यूटीज़ लादते रहेंगे, ठीक है। ये क्या है कि पिछला काम में लगा दिया ना जब उस बंदे को या उस पार्टी को, उसके बाद ना इनका दिमाग केवल इस टाइप चलता है कि इसने ये कर दिया तो इसके बाद इसको किस काम में लगाना है, यानी कि उसको खाली नहीं रहने देना। खाली रहेगा तो भैया वो थोड़ा सा किंतु परंतु लगा के अपना दो और दो चार कर लेगा, दिमाग लगा लेगा, इनके जो टैक्टिक्स हैं उनको पहचान पाएगा, इनके मैनिपुलेशंस को पहचान लेगा। अगर उसको दो मिनट बैठने की फुर्सत मिल गई तो, तो उसको वो फुर्सत नहीं देनी है, ठीक है, उसको वह फुर्सत ही नहीं देनी है। ऐसे होंगे ये रिलेशनशिप में कि मान लीजिए खुद तो ये मान लीजिए कि पार्टी एनिमल हैं, बड़े इनके दोस्त हैं, बड़ा इनका सर्कल है, ठीक है, ये बाहर खाने खाने जा रहे हैं, अपने दोस्तों के साथ जा रहे हैं, टाइम स्पेंड कर रहे हैं, रात को बारह बारह एक एक दो दो बजे तक आ रहे हैं, ठीक है। ये खुद तो ऐसे होंगे, बिंदास बाहर जाएंगे, अपना एंजॉय करेंगे, अपना टाइम स्पेंड करेंगे, अपना जो है आ, मतलब जो भी इनका स्ट्रेस बस्टर होगा उसको ये करेंगे। मान लीजिए दिन भर इन्होंने ऑफिस में टाइम स्पेंड किया, अब इनको अगर बारह एक बजे तक अपने दोस्तों के साथ होटल में जाना है तो जाएंगे ही जाएंगे, इनका फिक्स होता है। ऐसी फैमिलीज़ मैंने देखी है जहाँ पे घर वालों को फिक्स पता होता है कि भैया ये तो उसका रूल है, ठीक है, वो आएगा तो उतने बजे ही आएगा। तो ये इस टाइप के होते हैं, ठीक है। लेकिन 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 खुद ये सब कुछ इंजॉय करेंगे, लेकिन जो कोई भी इनके साथ है, ये फैक्ट है कि ये उसको कभी इंजॉय करता हुआ नहीं देख सकते कि वो अपनी लाइफ इंजॉय कर रहा है, इवन वो चाहे इनकी औलाद ही क्यों ना हो, ठीक है। ऐसे घरों में आप उनकी परमिशन के बिना, ऐसे रिश्तों में आप उनकी परमिशन के बिना कुछ कर ही नहीं सकते हो, ठीक है। और एक चीज़ इसमें और होती है, ये एक्सट्रीम लेवल पे जेलस होते हैं। तो ये जो आपके बिग डेज जितने भी होंगे, ठीक है, मान लीजिए बर्थडेज होती हैं, एनिवर्सरीज होती हैं, ठीक है, त्यौहार वगैरह होते हैं, तो उन सबको स्पॉइल करते हैं, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली ये पैसा खर्च होगा, नए कपड़े भी आएंगे, केक भी आएगा, पार्टी भी अरेंज होगी, लेकिन ये अपने विक्टिम को उस चीज़ को एंजॉय नहीं करने देंगे। वो वो उस दिन रोएगा ही रोएगा, जो विक्टिम होगा ना वो उस दिन रोएगा ही रोएगा, उसके आंसू निकल जाएंगे तो इनका मान लीजिए कि सफल हो गया, ठीक है। इनकी ये कुछ क्वालिटीज़ होती हैं, जैसे जैसे मान लीजिए आपका कोई, आपका बर्थडे है, ठीक है, तो ये सुबह उठ के विश नहीं करेंगे, आपका मूड ख़राब हो गया। एनिवर्सरी इन्होंने विश नहीं की, आपका मूड ख़राब हो गया। ऑब्वियसली आप एक्सपेक्ट कर रहे थे।
और उसके बाद ये जो है लेट विश करके, अरे मैं तो भूल गया था, यानी कि इन्होंने आपका आधा दिन बर्बाद कर दिया, सॉरी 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 मैं भूल गया था। उसको ये फिर कॉम्पनसेट करने का भी कोशिश करेंगे आपको दिखावे के लिए कि चलो मैं तुम्हें बोलते हैं, मैंने देखा है इस टाइप के लोग जो होते हैं ना, वो पहले इंटेंशनली उस चीज़ को लेट करते हैं and then they will say कि ये जो लोग होते हैं ना, ये ऐसे बहुत बोलते हैं, अरे तो चलो ना, तुम्हें क्या लेना है, लो चलो मार्केट चलो, मैं तुम्हें अभी दिलाता हूँ ना। अरे क्या हो गया अगर मैं भूल गया तो, यार काम का प्रेशर इतना ज़्यादा था, भूल गया तो भूल गया। अब इतनी सी बात का आप इतना सेंसिटिव तो नहीं रह सकते हो ना, अब हमारे दो दो बच्चे हैं, अब हम ऐसे ही तो नहीं रह सकते ना, इस टाइप की लैंग्वेज इनकी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है ऐसे रिलेशनशिप में ये यही करते हैं। और अगर एक्सट्रीम सिचुएशंस हैं तो ये ताने मार सकते हैं, गंदे भद्दे इशारे कर सकते हैं। आपने कुछ पहना है तो उस पर एक स्लाइट सा कमेंट मार देंगे। इनको इनको बुरा कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं होती। ये पता क्या बोलते हैं, आ, आपने बड़ा अपने मनपसंद का कोई ड्रेस निकाला and they will just say कि बस उनको उतना सा बोलना है कि क्योंकि आपकी नब्ज़ तो इन्होंने पकड़ी होती है ना कि आप बीवी हो और ओ आप तो अपने पति की पसंद से ही कुछ पहनती हो, जब इन्हें ही पसंद नहीं है तो मैं क्या करूँगी, ठीक है। इस टाइप की ये जो बातें आपने पहले इनको बोल दी होती हैं, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, इनको पता है इनको क्या करना है, ये जस्ट एक स्लाइट सा कमेंट होगा इनका, आ, ये क्या पहना है, बस that's it, इनका काम हो गया। ओके, तो ऐसा सब होता है, ठीक है। अब ये वीडियो जो है वो आज हो गई है लंबी, मैं इसको यहीं रोकती हूँ, लेकिन बिलीव मी कल वाला जो वीडियो होगा वो इसी पे बेस्ड होगा, तो मैं उसको ज़रूर लेके आऊँगी आप लोगों के लिए। जो लोग रिलेट कर पा रहे हैं वो मुझे पता है ज़रूर देखेंगे, ठीक है, और ज़रूर मेरी एडवाइस को फॉलो करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो फंसे पड़े हैं लेकिन उनको रास्ता नहीं पता, ठीक है। चलिए दोस्तों, अभी के लिए मैं आपसे विदा लेती हूँ। Thank you so much दोस्तों, एंड बाय। अपना।